नमस्कार दोस्तों, बहू बेटियों की इज्जत बचाने के लिए हमारे हिंदू खा रहे थे गोली और पत्थर। हिंदू की मजबूरी थी कि वो पत्थरों के वार सहे, पेट्रोल बम से घायल हो और गोलियों की जद में जाए। अगर हिंदू ऐसा नहीं करते तो शायद आज हमारी बहू बेटियों की इज्जत नहीं बचती। मुस्लिम भीड़ हमारे घरों में घुस जाती तो हमारी बहू बेटियों का क्या हाल करती, ये आप समझ सकते हैं। दिल्ली में हिंदू विरोधी दंगों में मुस्लिम भीड़ ने जमकर कहर बरसाया। जहां एक तरफ मीडिया का एक बड़ा वर्ग इस मामले में एकदम पक्षतापूर्ण रिपोर्टिंग में लगा हुआ है, वहीं हमने आपके लिए सही स्थिति को आप तक पहुंचाने का प्रयास किया। इसी क्रम में नॉर्थ ईस्ट दिल्ली के करावल नगर स्थित शिव विहार गए, जो इस भीषण दंगों का सबसे बड़ा गवाह बना है। वहां स्थानीय लोगों से बातचीत की, फिर हम उनके मुंह से सुने मुस्लिम भीड़ की क्रूरता की कहानियां और फिर एक बातचीत आप तक लाया हूं। शिव विहार चौक पर इन दंगों का सबसे ज्यादा असर हुआ है। शिव विहार चौक पर दो स्कूल हैं, राजधानी पब्लिक स्कूल, वहीं दूसरे का नाम है डीआरपी स्कूल। राजधानी स्कूल एक मुस्लिम का है, जबकि डीआरपी स्कूल के ओनर कोई शर्मा जी हैं। एक स्कूल को खाक में मिला दिया गया, जबकि दूसरे स्कूल को पूरे क्षेत्र में शांति भंग करने का अड्डा बनाया गया। आप समझ सकते हैं स्कूल के साथ क्या किया गया होगा। राजधानी स्कूल को एक अटैक बेस की तरह प्रयोग में लाया गया। वहां दंगाइयों को संरक्षण मिला, वहां से पूरे क्षेत्र में बमबारी की गई, पत्थरबाजी वहीं से हुई और गोलियां भी वहीं से चली। उसकी छत पर हमें कई गुलेल भी मिले, जिनका इस्तेमाल भारी पत्थरों और ब-, पेट्रोल बमों को भी दूर तक निशाना बनाकर फेंकने में किया जाता था। जब मीडिया की टीम स्कूल के छत पर पहुंची तो वहां का नज़ारा देखकर ऐसा लगा कि यहां कई दिनों से हमले की तैयारी की जा रही थी। वहीं पर एक व्यक्ति सुरक्षा बलों को खाना पीना खिलाने में लगे हुए थे। उन्होंने हमें बताया कि जितनी भारी संख्या में पत्थर और पेट्रोल बमों का प्रयोग किया गया, लगता नहीं था कि इतना सब कुछ एक ही दिन में जुटाना संभव हो सकता है। हमने कई ऐसे बड़े-बड़े कंटेनर देखे जिनमें पत्थर अभी तक भरे हुए थे। उन कंटेनरों का इस्तेमाल पत्थर ढोने के लिए किया गया था। ट्विटर पर एक व्यक्ति ने ट्वीट किया कि ये है वो डीआरपी स्कूल जिसे जला डाला गया, जहां मुस्लिम भीड़ का कहर बरसा। यहां बगल के राजधानी स्कूल से रस्सी के सहारे दंगाई उतरे, उन्होंने सब कुछ राख कर दिया। राजधानी स्कूल के बगल में एक मैरिज हॉल है जिसमें कई गाड़ियां लगी हुई थी। वहां काफी सारे स्थानीय लोग जमा थे जो इस बात की शिकायत कर रहे थे कि मीडिया यहां काफी देर से पहुंचा। स्थानीय लोगों ने बताया कि उस मैरिज हॉल को उन्हीं मुस्लिमों ने तबाह कर दिया जो राजधानी स्कूल को अटैक बेस बनाए हुए थे। उसके बगल में स्थित डीआरपी स्कूल जलाने के पीछे भी राजधानी स्कूल में जमा मुस्लिमों दंगाइयों की भीड़ को जिम्मेदार ठहराया।
जैसे-जैसे हम लोगों से बात कर रहे थे, हमें एक एक बात पूरी तरह से स्पष्ट होती हुई दिखाई दे रही थी, वो ये कि यहाँ पर भी उसी तरह से दंगे को अंजाम दिया गया जिस तरह से चांद बाग पे ताहिर हुसैन के बहुमंजिला मकान को बेस बनाकर अधिक से अधिक हिंदुओं को नुकसान पहुंचाया गया।